क्यों मनाया जाता है पोंगल और माघ बिहू? भारत के कई राज्यों में मकर संक्रांति, पोंगल, माघ बिहू जैसे सांस्कृतिक उत्सव आयोजित किए जा रहे हैं। बता दें कि मकर संक्रांति को हरियाणा और पंजाब में माघी, तमिलनाडु में पोंगल, पूर्वी उत्तर प्रदेश में खिचड़ी और गुजरात एवं राजस्थान में उत्तरायण के रूप में मनाया जाता है। मकर संक्रांति का त्यौहार एक फसल उत्सव है जो भगवान सूर्य को समर्पित है और सूर्य के मकर राशि में प्रवेश का प्रतीक है। वहीं पोंगल की बात करें तो पोंगल तमिलनाडु, पांडिचेरी और श्रीलंका में व्यापक रूप से मनाया जाता है। इस त्यौहार का नाम तमिल भाषा से लिया गया है, जिसका अर्थ है फैलना। यह त्यौहार चार दिनों तक चलता है और तमिल सौर कैलेंडर के ताई महीने के दौरान जनवरी में पड़ता है। इस वर्ष पोंगल उत्सव 15 जनवरी को शुरू होगा और 18 जनवरी को समाप्त होगा। यह भगवान सूर्य की पूजा के लिए समर्पित है। उत्सव की शुरुआत सीजन के पहले चावल को दूध और गुड़ के साथ उबालने से होती है। इसके बाद तीसरे दिन सूर्य पोंगल और मट्टू पोंगल मनाया जाता है। वहीं माघ बिहू की बात करें तो असम में मनाया जाने वाला एक फसल उत्सव है। इसमें प्रचुर मात्रा में दावतें की जाती हैं और अलाव जलाया जाता है। इसे मेजी के नाम से भी जाना जाता है। इसे भोगाली बिहू के नाम से भी जाना जाता है, जो अग्नि देवता अग्निदेव को समर्पित है। यह उत्सव फसल के मौसम के समापन का प्रतीक है। यह उरुका नामक पूर्व संध्या से शुरू होता है और अगले दिन तक जारी रहता है। उरुका के दौरान लोग बांस, पत्तियों और छप्पर का उपयोग करके मेजी या भेला घर नामक अस्थायी झोपड़ियां बनाते हैं, जहां वे भोजन तैयार करते हैं, दावत करते हैं और फिर जलाते हैं। आइए चलते हैं आज के अभ्यास प्रश्न की तरफ। पोंगल उत्सव के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला कथन है, यह उत्सव तमिलनाडु राज्य में मनाया जाता है। दूसरा कथन है, यह त्यौहार अग्नि देवता को समर्पित है। आपको बताना है उपर्युक्त कथनों में से कौन सा या कौन से सही है। विकल्प ए केवल एक, विकल्प बी केवल दो, या विकल्प सी एक और दो दोनों, या विकल्प डी न तो एक न ही दो।